Hey guys, welcome to my channel. तो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये laddu, और देख सकते हैं बहुत ही अच्छे लग रहे हैं देखने में और उससे भी बेस्ट लगते हैं खाने में। और विंटर सीजन गाइस चल ही रहा है, तो ये ड्राई फ्रूट के laddu हैं। आप भी इस तरीके से बनाइए। अगर आपके बच्चे ड्राई फ्रूट वगैरह नहीं खाते, नहीं पसंद करते हैं, तो ऐसे बना के laddu खिलाइए। और बहुत ही हेल्दी laddu हैं क्योंकि पूरे ड्राई फ्रूट्स के laddu हैं और जिनको बनाना बेहद ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो बनाइए इस विंटर इस तरीके से laddu और बताइएगा कैसे लगे आपको laddu. तो मैं बताती हूँ इंग्रेडिएंट। तो गाइस यहाँ पे हमने मूंगफली ली है और मूंगफली को हमने ड्राई रोस्ट कर लिया है। तो देख सकते हैं ये मूंगफली मेरी ड्राई रोस्ट हो गई है। मैं दिखाती हूँ आपको, इसका जो छिलका होगा, कवर होगा, वो निकल जाएगा बहुत ही आसानी से। तो आपको इतना ही ड्राई करना है कि आपका जो ये कवर हो मूंगफली का वो बहुत अच्छे से निकल जाए। तो ये देख सकते हैं मैंने मैंने मूंगफली का ऊपर का छिलका सब निकाल दिया, देखिए कुछ इस तरीके से। अब मैं आप लोगों को इंग्रेडिएंट्स दिखाती हूँ क्या क्या इंग्रेडिएंट्स लगेंगे। परफेक्ट रेशियो के लिए एक आप बाउल ले लीजिए कुछ इस तरीके से। तो यहाँ देखिए मैंने gud ले लिया है और मैंने ये ड्राई फ्रूट्स में किशमिश, बादाम, काजू ले लिया है। और मूंगफली तो मैं आपको दिखाई चुकी हूँ कि हमने रोस्ट करके मूंगफली यहाँ पे इसका छिलका निकाल के लिया है। आप इसके अलावा भी कोई ड्राई फ्रूट डालना चाहते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। और यहाँ पे गोंद भी यूज कर सकते हैं अगर आप लोगों को पसंद हो तो, क्योंकि विंटर सीजन चल ही रहे हैं। और मैंने थोड़ा सा घी लिया है क्योंकि मैं ड्राई फ्रूट्स जो हैं उनको मैं रोस्ट करूँगी। तो अब हमने पैन रख लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी टू टेबल स्पून घी और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे काजू। और इसके पहले फ्लेम जो है एकदम लो रखिए, नहीं तो काजू बहुत ही जल्दी फिर भुन जाता है। और और इसे चलाते रहिए। तो देख सकते हैं मेरा काजू अब भुन गया है और मैं अब इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में। और इसी घी में ही इसी घी में ही अब मैं रोस्ट करूँगी बादाम। अगर हम लोग ड्राई फ्रूट्स को हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं तो हमारे जो laddu या कुछ भी आप बनाते हैं अदरवाइज़ तो बहुत ही क्रिस्पी से एक टेस्ट आता है। तो देख सकते हैं बादाम भी बहुत बहुत अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब मैं उसी प्लेट में बादाम भी निकाल लूँगी। और अब इसी घी में ही हम रोस्ट कर लेंगे हल्का सा किशमिश। और किशमिश में एक चीज़ ध्यान दें, किशमिश बहुत ही जल्दी रोस्ट होती है, तो इसे हल्का सा ही एकदम डालें और तुरंत निकाल लें। तो देख सकते हैं हमारी किशमिश रोस्ट हो गई, मैं इसे तुरंत निकाल लूँगी अब। और जितने भी हम लोगों ने dry fruits dry fruits roasted किए हैं तो वो मैं दिखाती हूँ, ये देख लीजिए। और यहाँ पे बादाम और काजू है और ये किशमिश इस तरीके से रोस्ट कर लीजिए। अब मैं ये जो मूंगफली हम लोगों ने रोस्ट करके रखी थी, अब मैं इसे ग्राइंड करूँगी मिक्सर में। तो देख सकते हैं मैंने मिक्सर में ग्राइंड करने के लिए, अब ये देखिए कि बहुत ही अच्छी तरीके से ग्राइंड हो गई है। तो कुछ इस तरीके से मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसी ही ग्राइंडर में मैं सारे जो ड्राई फ्रूट्स है वो ग्राइंड कर लूँगी। और इसी में थोड़ा सा मैं मिक्स मिक्स करूँगी दो चार इलायची, तो बहुत ही एक टेस्ट अच्छा सा आ जाएगा फिर हमारे laddu में।
तो मैं ऐड कर दी हूँ चार इलायची और इसी में ही ग्राइंड हो जाएंगे हमारे ड्राई फ्रूट्स के ही साथ, बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो गाइस देख सकते हैं हमारे जो काजू और बादाम थे बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसी बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी। और ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब हम इसी में जो gud है हमारा उसको आप पीस कर लीजिए छोटे छोटे, मैं ऐसे निकाल रही हूँ। और उसी को आप ग्राइंड कर सकते हैं या कद्दूकस कर सकते हैं, तो जो आपको ठीक लगे वो करिए। मैं इसे ग्राइंड करूँगी। तो ये देखिए मैंने पीस कर लिए हैं सारे। अब मैं इसे अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। और ये देखिए मैंने gud भी मिला दिया है, हमारा मिक्सर पूरा रेडी है। और जो किशमिश थी हमारे पास उसको मैंने बारीकी से पीसेस कट कर लिए हैं, देखिए कुछ इस तरीके से। तो क्योंकि बड़े पी, बड़े पीसेस जल्दी मिक्स नहीं होंगे तो इसलिए थिन चॉप्ड कर लें। तो ये मैंने इनको छोटे छोटे बारीकी कर लिया। अब इसको भी इसी में मिक्स कर देंगे। तो हम अपना जितना ड्राई फ्रूट्स हो गया, gud हो गया और सब इसी में हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
जितने भी इंग्रेडिएंट।
और ये laddu बहुत ही अच्छे लगते हैं और बहुत ही मतलब आपका हेल्दी एक laddu है, क्योंकि इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स और ठंड के सीज़न में ड्राई फ्रूट्स वगैरह खाने चाहिए। तो ये देखिए मैं laddu बना ले रही हूँ और बहुत ही अच्छे से आसानी से laddu बन रहे हैं। और अगर आपके बाई चांस laddu भुरभुरा हो जाए ना बने तो इसमें हल्का सा एक दो चम्मच आप इसी में घी ऐड कर लीजिए, बट मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है, बहुत आसानी से बन गए हैं। क्योंकि जो हमारी मूंगफली है वो ऑयल अपना छोड़ती है तो वो हमारा बहुत अच्छे से मिक्स हो गया। देखिए कुछ इस तरीके से हम अब इसी तरीके से सारे laddu बना लेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस हमारे laddu बन के तैयार हो गए हैं बहुत ही अच्छे से। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। ज़रूर बनाइए और छोटे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। और बताइएगा आप लोग किस तरीके के laddu बनाते हैं कमेंट्स बॉक्स पे। और thank you so much guys, please like share subscribe ज़रूर करें।